Namaskar doston AKV technical में आपका स्वागत है दोस्तों। तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से ये दोनों टूल के बारे में कुछ खास जानकारी देना चाहते हैं, तो इस वीडियो के साथ बने रहें दोस्तों।
तो चलिए पहले इस Plier के बारे में बताता हूँ। ये छोटा सा Cutting Plier है दोस्तों, इसे हम लोग कटिंग प्लास भी कहते हैं, ठीक है। तो इससे होता क्या है दोस्तों, देखिए यहाँ पे अगर किसी वायर को आप काटना चाहते हैं तो सीधा आपको यहाँ पे रखना है इस तरह से और इस तरह से ऐसे कट कर देना है, ठीक है, ठीक है। और अगर इस वायर को आप छीलना चाहते हैं दोस्तों, मान लीजिए कहीं पे आपको इसे ज्वाइंट करना है तो इसे दांत से न छील के देखिए नाखून से इस तरह से छीलिएगा तो ये छिलाएगा नहीं, ठीक है। देखिए तो ये जो कटिंग प्लास है इसमें वो भी काम करेगा दोस्तों। ये वायर को आप आसानी से इस कटिंग प्लास की मदद से छील सकते हैं। तो वो कैसे होता है देखिए यहाँ पे आप देखिएगा तो यहाँ पे एक कटिंग यहाँ पे बना हुआ है दोस्तों, ठीक है। तो इस कटिंग से क्या करना है दोस्तों, ये वायर जो भी वायर है आपका यहाँ पे इस तरह से रखना है दोस्तों, ये देखिए इस तरह से, और हल्का सा प्रेस करना है दोस्तों, हल्का सा प्रेस कीजिएगा और इसे क्या करना है, हमें खींच लेना है। तो देखिए इस तरह से आपका तार जो है अच्छी तरह से छिल जाएगा, ठीक है। इस तरह से अगर आप इसे ज़्यादा दबाते हैं दो, दोस्तों तो ज़्यादा दबाने से क्या होगा, ये कट भी सकता है दोस्तों, ठीक है। लेकिन ज़्यादा नहीं दबाना है, आपको हल्का सा प्रेस करना है। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे देखिए ये थोड़ा सा मोटा वायर है दोस्तों, इस मोटा वायर को देखिए हम किस तरह से छीलते हैं। अगर जोर से दबाते हैं तो क्या होता है वो भी देख लीजिए। जी देखिए हम पूरा दबा दिए दोस्तों, ठीक है। तो पूरा दबाने से क्या होगा, देखिए कुछ कुछ वायर जो है इसका कट के निकल जाता है दोस्तों, ठीक है। देखिए यहाँ पे दो वायर जो जो है देखिए कट कर निकल गया दोस्तों, ठीक है। अगर पूरा अच्छी तरह से छीलना चाहते हैं तो आपको थोड़ा सा प्रेस करना है इस तरह से, थोड़ा सा हल्का सा, और इस तरह से आपको खींच लेना है। तो देखिए इसमें आपको कोई भी वायर जो है वो कटा हुआ नहीं निकलेगा दोस्तों। ये तो फर्स्ट वाला जो हमने दिखाया था वही कटा हुआ है, लेकिन देखिए कितना सॉलिड ये छिला गया है, ठीक है। अब क्या करेंगे दोस्तों, मान लीजिए देखिए यहाँ पे, यहाँ इसका काम आपने समझ लिया दोस्तों। अगर आप वायर को छीलना चाहते हैं तो यहाँ से भी छील सकते हैं और यहाँ से भी कट कर सकते हैं दोस्तों। मान लीजिए हम इस वायर को अभी यहाँ से कट कर देते हैं पहले, देखिए इसे हमने कट कर दिया। अब हम यहाँ से आपको छील कर दिखाते हैं, देखिए ये किस तरह से होता है दोस्तों। यहाँ पे हमको इस तरह से दबाना है दोस्तों और इसे इस तरह से खींच लेना है, ये देखिए, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ भी इसका भी उपयोग कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ से भी आप वायर को छील सकते हैं और कट भी कर सकते हैं दोस्तों। मान लीजिए देखिए इसे हमें कट करना है तो यहाँ देखिए पुराना, थोड़ा सा पुराना हो गया प्लास दोस्तों, इसलिए कट नहीं रहा, लेकिन यहाँ से भी आप इसे कट कर सकते थे, ठीक है। अब रहा दोस्तों इस प्लास का बात, ठीक है। इसे हिंदी में हम लोग प्लास कहते हैं और इंग्लिश में Plier भी कहते हैं दोस्तों।
तो इसका उपयोग तो बहुत जगह है दोस्तों। अगर आप किसी नट को खोलना चाहते हैं तो यहाँ से उस नट को आसानी से खोल सकते हैं दोस्तों। जैसे दोस्तों देखिए, ये हमारे पास एक ट्रांसफार्मर है और इसमें देखिए नट बोल्ट यहाँ पे लगा हुआ है। तो ये देखिए, ये प्लास की मदद से आप इसे आसानी से खोल सकते हैं, कोई भी रिंच का ज़रूरत नहीं है दोस्तों। देखिए इस तरह से आप इसे ऐसे घुमाइए, ये अपने आप जो है वो खुल जाएगा। लेकिन अगर आपके पास कहीं पे जगह है तो इस तरह से आप आसानी से उस घाट में कोई चीज़ को पकड़ कर आराम से इस तरह से घुमाइएगा तो ये आराम से खुल जाएगा दोस्तों। कितना भी जंक लगा हुआ हो वो आराम से खुलेगा, ठीक है। तो हमने इस प्लास का, इस घाट के बारे में समझ लिया दोस्तों और इसके बारे में समझ लिया। और अगर कोई वायर है दोस्तों, वायर को अगर छीलना है तो छीलने के लिए भी हम यहाँ का ही उपयोग करेंगे दोस्तों। मान लीजिए देखिए अभी हम इसे कट कर देते हैं, कट आप यहाँ से भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर इसे छीलना है दोस्तों तो छीलने के लिए क्या करना है, देखिए यहाँ पे इसके कोने से आपको यहाँ पे पकड़ना है और इस तरह से खींचना है दोस्तों, ठीक है। और एक ही बार में तो छिलाएगा नहीं, आपको चारों तरफ इस तरह से करना पड़ेगा, जैसे मैं कर रहा हूँ दोस्तों। देखिए इस तरह से खींचेंगे और चारों तरफ से इस तरह से करने के बाद दोस्तों यहाँ पे इस तरह से आपको पकड़ना है और इस तरह से वायर को खींच देना है। तो इस तरह से वायर देखिए ये अपने आप ये हो जाएगा, छिल जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे दो, दोस्तों देखिए यहाँ पे कटिंग करने का भी दिया हुआ है इस प्लास में, और यहाँ से आप मोटा से मोटा वायर भी कट कर, कर सकते हैं दोस्तों। देखिए ये मेरे पास एक मोटा वायर है दोस्तों, इस ये मेटल का वायर है दोस्तों, और इसे देखिए अभी हम कट करके दिखाते हैं। जैसे ही आप यहाँ पे रखिएगा इस तरह से आप आराम से कट कर सकते हैं। देखिए कट करके यहाँ पे निकल गया दोस्तों, ठीक है। इस तरह से मोटा मोटा वायर को भी आप कट कर सकते हैं, जैसे मैं अभी आपको दिखाता हूँ। देखिए ये एक मेटल का ही रिपीट है दोस्तों, ठीक है। इसे हम अभी देखिए कट करके दिखाते हैं। देखिए देखिए ये ये नहीं कट पाएगा दोस्तों, इससे इससे थोड़ा सा पतला वायर ही यहाँ यहाँ से कट हो पाएगा, ठीक है। लेकिन इससे भी मोटा वायर इस प्लास से काट सकते हैं दोस्तों, वो ट्रिक है, अभी मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों। इस वीडियो के साथ बने रहें। अगर ये वीडियो पसंद आ रहा है दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। तो चलिए अगले चरण में चलते हैं, यानी कि प्लास का जो मेन पॉइंट है दोस्तों, यानी कि इससे मोटा वायर भी इस प्लास से कट कर सकते हैं दोस्तों। तो इसमें आपको एक यहाँ पे दिख रहा होगा दोस्तों, देखिए यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे एक घाट दिख रहा होगा, ठीक है। यहाँ पे कट का निशान आपको दिख रहा होगा। ये एक मेन काम का है दोस्तों, जिसे देखिए कोई भी वायर हो आपको सिर्फ क्या करना है, यहाँ पे इस तरह से रखना है दोस्तों। जैसे मैं यहाँ पे रख रहा हूँ, देखिए ये बहुत मोटा वायर है दोस्तों, हमने यहाँ से कट किया लेकिन ये कट नहीं हुआ। लेकिन यहाँ से देखिए किस तरह से ये कट होता है। ये देखिए ये हमने ऐसे किया दोस्तों, ये देखिए, ठीक है, देखिए इतना मोटा वायर जो है ये आराम से कट गया दोस्तों। देखिए ये बहुत ही मोटा है, आपको ये स्क्रीन में शायद पतला दिख रहा होगा, लेकिन देखिए ये मोटा वायर है, लेकिन इससे मोटा वायर देखिए ये है दोस्तों, ठीक ना, मोटा रिपीट ये है और ये थोड़ा सा पतला पतला था। लेकिन मैं अभी आपको इसको भी काट कर इस Plier से दिखाऊंगा। देखिए किस तरह से आसानी से ये इसे कट कर देगा। जैसे देखिए हमने यहाँ पे इसे डाला दोस्तों, यहाँ पे देखिए एक बात आपको याद रखना है दोस्तों, यहाँ पे जितना मोटा यहाँ पे कट का निशान बना हुआ दोस्तों, उतना ही मोटा वायर इसमें कट होगा, ठीक है। इससे मोटा वायर आप इसमें डाल ही नहीं सकते तो कट नहीं हो पाएगा। तो ये देखिए ये आसानी से चला जा रहा है। ये देखिए इस वायर को भी हम किस तरह से आसानी से काट काटेंगे दोस्तों। ये मेटल का वायर है, वायर है, ये एल्युमिनियम का वायर नहीं है दोस्तों, ये मेटल का ही है। जैसे मैं अभी दिखाता हूँ, यहाँ पे देखिए इस, इस तरह से हमने डाला दोस्तों, और सीधा आपको करना कुछ नहीं, यहाँ पे इस तरह से प्रेस करना दोस्तों। थोड़ा सा अगर देखिए ज़्यादा मोटा है तो आपको दोनों हाथों से प्रेस करना होगा। ये देखिए, ये देखिए कट गया दोस्तों, ठीक है। देखिए आराम से इस वायर को भी ये कट कर दिया। तो कैसा लगा दोस्तों ये मेरा वीडियो? अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।